Topic three projectile motion. आप सबने ऐसे फव्वारे देखे होंगे जहाँ पे पानी एक तरफ से ऊपर जाता है और दूसरी तरफ नीचे आता है। असल में कोई भी चीज़ जब ऊपर फेंकी जाती है तो हम देखते हैं कि वो कुछ इस तरह का पाथ फॉलो करती है। उदाहरण के तौर पे अगर आप एक ऊंचाई से एक संतरा गिराएँ तो वो ऐसे नीचे गिरेगा, पर अगर आप उसको हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी दें, मतलब साइड की तरफ फेंक दें, तब भी वो नीचे की तरफ आता है। हम इसकी वजह जानते हैं कि वह है गुरुत्वाकर्षण का बल। आप यहाँ पे नोटिस करेंगे कि यहाँ पे संतरे द्वारा तय की गई दूरी का शेप कुछ ऐसा है, और जो हमने अभी फव्वारे देखे थे उसमें भी अगर हम उसको आधा काट दें तो शेप वैसा ही लगता है जैसे फेंका हुआ संतरा हो। हम इस टॉपिक में इस तरह के मोशन को स्टडी करेंगे। उदाहरण के तौर पे अगर आप एक बॉल को फेंकते हैं तो बॉल के जाने का रास्ता कुछ ऐसा होता है, इसको कहते हैं Projectile motion. हम जब बॉल को ऊपर मारते हैं तो बॉल को हम कुछ v0 इनिशियल वेलोसिटी देते हैं जिसकी दिशा ऐसे कुछ होती है। इस दिशा के एंगल को हम थीटा नाम से मानेंगे। उदाहरण के तौर पे अगर एक तोप से गोला फेंका गया है तो हम Projectile motion पढ़ने के बाद उस तोप के गोले के गिरने की जगह माप पाएँगे और हम ये भी माप पाएँगे कि वो कितनी ऊंचाई तक जाएगा। आइए देखते हैं कि ये मोशन कैसा दिखता है। Vx और Vy हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल वेलोसिटीज हैं। H उसकी मैक्सिमम हाइट है। आप देख सकते हैं सबसे ऊंचाई पे Vy ज़ीरो हो गया है और Vx वहीं का वहीं बरकरार है। जैसे जैसे बॉल नीचे आ रही है तो Vy का माप बढ़ रहा है और Vx वैसे का वैसा ही है। जिस गति से या जिस स्पीड से बॉल को ऊपर फेंका जाता है उसको हम V0 बोलते हैं। क्योंकि ये V0 कुछ एंगल पे होती है इसलिए इसके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट होते हैं। हमारे पिछले उदाहरण में ली गई बॉल को फिर से देखते हैं। बॉल को अगर v0 वेलोसिटी से थीटा एंगल पे फेंका गया है तो हम इसके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट निकाल सकते हैं। Vy मतलब इसका वर्टिकल कंपोनेंट जो कि होता है v0 into sine theta. Vx मतलब इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो कि होता है v0 into cos theta. अब अगर हम बॉल के हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी की बात करें, आपको ये एनिमेशन याद होगा। आपने यहाँ पे देखा था कि जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वेलोसिटी का वो सेम है, क्योंकि बॉल पे इस वक्त हॉरिजॉन्टल कोई भी फोर्स नहीं लग रहा है। इसका मतलब acceleration along the x direction equal to zero है, क्योंकि बॉल पे कोई भी हॉरिजॉन्टल फोर्स नहीं है। इसका मतलब कि अगर हम न्यूटन की फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन का इस्तेमाल करके Velocity along the x direction निकालें तो उसमें a को हम ज़ीरो रखेंगे क्योंकि ए एक्स की वैल्यू ज़ीरो है तो we x आ जाएगा we not cos theta या फिर v zero cos theta जो कि एक कांस्टेंट वैल्यू है। The horizontal component of velocity is independent of time as the acceleration is x direction is zero. Independent of time होने का मतलब है कि टाइम पे डिपेंडेंट नहीं है और टाइम के साथ कांस्टेंट रहती है, जैसे कि हमने यहाँ पे देखा। तो हम कह सकते हैं कि v zero cos theta हमेशा सेम रहेगा। अब इसी वेलोसिटी का इस्तेमाल करके हम बॉल के द्वारा कवर किया गया हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस भी निकाल सकते हैं। इसके लिए हम न्यूटन की सेकेंड इक्वेशन का इस्तेमाल करेंगे, जो कि है s equal to U T plus half A T square. यहाँ पे एस एक्स मतलब कि एक्स एक्सिस के अलोंग हुआ displacement equal to U X मतलब velocity along x direction T plus half into A X T square. हमने अभी अभी ये पढ़ा कि ए एक्स की वैल्यू ज़ीरो के बराबर होती है। इसका मतलब डिस्प्लेसमेंट अलोंग एक्स डायरेक्शन हो जाएगा V naught cos theta into T. यहाँ पे हमने ग्राफ पे दिखाया है कि टाइम टी अगर वो टाइम है जहाँ पे बॉल अपने हाईएस्ट पॉइंट पे पहुँच रही है तो डिस्प्लेसमेंट अलोंग एक्स डायरेक्शन मतलब कि V naught cos theta into T. अब वर्टिकल कंपोनेंट की बात करते हैं, जो हमने अभी एनिमेशन देखा था उसको फिर से देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बॉल जब नीचे आ रही है तो उसका वेलोसिटी का वर्टिकल कंपोनेंट बढ़ रहा है। हम इसकी वजह जानते हैं, वो है ग्रेविटी। ग्रेविटेशनल फोर्स हर एक चीज़ पे लगता है। जब कोई बॉल ऊपर फेंकी जाती है तो उस पर लगातार नीचे ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा होता है, जिसकी वजह से ए वाई बराबर माइनस जी माना जाता है। ग्रेविटेशनल फोर्स मास पे डिपेंड करता है और अगर हम उस फोर्स को मास से डिवाइड करते हैं तो बचता है जी, जो कि डाउनवर्ड डायरेक्शन में होता है। तो अगर अपवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव माना गया है तो ए वाई बराबर माइनस जी लिख सकता हूँ मैं, जो कि एक कांस्टेंट वैल्यू है और एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन है टुवर्ड्स the down direction. अगर अब मैं वेलोसिटी निकालना चाहूँ तो मैं न्यूटन की फर्स्ट इक्वेशन अप्लाई करूँगा, जहाँ पे वी वाई बराबर U Y plus A Y T हो जाएगा। अब यहाँ पे ए वाई की वैल्यू माइनस जी होगी और इनिशियल वेलोसिटी हमको पता है, इनिशियल वेलोसिटी का वर्टिकल कंपोनेंट था we not sine theta, तो वी वाई आ गया V naught sine theta minus G T. Vertical component of velocity is time dependent due to the acceleration due to gravity. यहाँ पे हम देख सकते हैं सिंस एक डाउनवर्ड कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो वर्टिकल कंपोनेंट टाइम पे डिपेंड करता है। अगर हम इसको प्लॉट करना चाहें तो हम देख सकते हैं कि वर्टिकल कंपोनेंट लगातार टाइम के साथ कम होता रहेगा। अब अगर मैं बॉल के द्वारा पहुंची गई मैक्सिमम हाइट की बात करूं तो उसके लिए मैं न्यूटन की सेकंड इक्वेशन अप्लाई करूंगा, जो कि इस बार वाई डायरेक्शन में अप्लाई होगी।
तो इससे हमारे पास वैल्यू आ जाते हैं v naught sine theta t, जो कि वेलोसिटी का वर्टिकल कंपोनेंट है, plus half a t square. A y की वैल्यू यहाँ पे माइनस जी है, तो यहाँ पे आ गया माइनस जी टी स्क्वायर। और x का तो हम टाइम डिपेंडेंट फॉर्मूला निकाल ही चुके हैं, जो कि था v naught cos theta into t. अब इसका इस्तेमाल करके मैं एक equation of path of projectile निकाल सकता हूँ। अगर मैं इन दोनों इक्वेशन में से t के वेरिएबल को एलिमिनेट कर दूँ तो मेरे पास इक्वेशन आ जाती है y equal to x tan theta minus g x square upon two v naught square cos square theta. ये होती है इक्वेशन ऑफ अ पैराबोला। जो बॉल को ऊपर फेंकने पे शेप बनता है उसको हम पैराबोला बोलते हैं, और ऐसा शेप तभी आता है जब एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन होता है। अब अगर मैं इस इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके मैक्सिमम हाइट का टाइम निकालना चाहूँ, जिसको मैं टी एम बोलूँगा, तो time taken to reach the maximum point, that is the highest point of the path, is called the time of maximum height. हम एनिमेशन में यहाँ पे देख सकते हैं कि हाईएस्ट पॉइंट पे वर्टिकल वेलोसिटी ज़ीरो हो जाती है। तो इसका मतलब अगर मैं v y equal to zero put कर दूँ तो मेरे पास टी एम आ जाएगा we not sine theta बराबर g as the time of maximum height, क्योंकि इस टाइम पे वी वाई ज़ीरो हो गया है, मतलब कि प्रोजेक्टाइल अपने हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंच गया होगा। टाइम ऑफ मैक्सिमम फ्लाइट मतलब कि वो टाइम जिसमें प्रोजेक्टाइल अपना पूरा पाथ कवर कर रहा है, जहां पे उसको फेंका गया और वो जहां पे आके लैंड कर रहा है। आप नोटिस करेंगे कि प्रोजेक्टाइल का पाथ हमेशा एक मिड पॉइंट के सिमेट्रिक होता है, तो जितना टाइम प्रोजेक्टाइल को अपने मैक्सिमम हाइट पे पहुंचने पे लगता है उतना ही टाइम उसे वापस नीचे आने में भी लगता है। हमने अभी अभी टाइम ऑफ मैक्सिमम हाइट निकाला था v naught sine theta upon g, तो टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट हो जाएगा two times the time of maximum height, मतलब कि two into v naught sine theta upon g. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रोजेक्टाइल का पाथ इस मिड पॉइंट के सिमेट्रिक है, तो जितना टाइम ऊपर जाने में लगता है उतना ही टाइम नीचे आने में लगता है। हॉरिजॉन्टल रेंज, रेंज वो वैल्यू है जितना हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस प्रोजेक्टाइल कवर करता है। इसका मतलब प्रोजेक्टाइल का जो पैराबोलिक पाथ है वो जब फिर से एक्स एक्सिस को मतलब y equal to zero line को क्रॉस करता है तो वहाँ पे हम कहते हैं कि प्रोजेक्टाइल की मैक्सिमम रेंज कवर हो गई है। इसको ऐसे इमेजिन करिए कि आपने एक बड़े मैदान में एक बॉल फेंकी हो और वो आपसे दूर जाके ज़मीन पे वापस गिर रही हो। जिस पॉइंट पे वो ज़मीन पे गिरती है वहाँ पे हम कहते हैं कि horizontal distance equal to range. It is the distance travel during the time of flight. Since time of flight हम कैपिटल टी से निकालते हैं और रेंज का फॉर्मूला हमने पहले निकाला था v naught cos theta into small t. अब स्मॉल टी को यहाँ पे हम कैपिटल टी रख देंगे तो हमारे पास रेंज का फॉर्मूला आ गया v naught cos theta into capital T. Capital T की वैल्यू हमने अभी अभी निकाली थी, तो इससे हमारे पास आता है रेंज का formula v naught square sine two theta upon g, क्योंकि two sine theta cos theta मिलके साइन टू थीटा बन जाता है।
R is maximum when sine two theta is maximum, that is when theta equal to 45। Range maximum तब होगी जब 2 थीटा मैक्सिमम होगा, क्योंकि साइन 0 से 90 के बीच में बढ़ता है अगर एंगल बढ़ता है। 2 थीटा मैक्सिमम 0 से 90 के बीच में 90 हो सकता है। इसका मतलब थीटा इक्वल टू 45 पे हमको मैक्सिमम रेंज मिल जाएगी। और अगर हम मैक्सिमम रेंज की वैल्यू निकालना चाहें तो वो होगा v naught square upon g, क्योंकि हम यहाँ पे 2 थीटा की वैल्यू को 90 रख देंगे और साइन 90 की वैल्यू होती है 1, तो आर मैक्स आ गया v naught square upon g. अब अगर हमको मैक्सिमम हाइट निकालनी हो तो हम न्यूटन की थर्ड इक्वेशन अप्लाई करते हैं, v square equal to U square plus two A S. हमको पता है कि हाईएस्ट पॉइंट पे वी वाई ज़ीरो होता है, हमको यू वाई की वैल्यू पता है, ए वाई की वैल्यू पता है और मैक्सिमम हाइट को एच बोल देते हैं। तो इससे एच हमारे पास आता है v naught square sine square theta upon two g. Ball को अगर ऊपर फेंका गया है तो maximum height attained by the ball is v naught square sine square theta by two g. Problem solving video 1। At what initial speed must the basketball player throw the ball at 55 degree above the horizontal to make the shot as shown in the figure below? हमको यहाँ पे एक सिचुएशन दी गई है जहाँ पे कि बास्केटबॉल को हुप के अंदर फेंकना है और ये डायमेंशंस हैं, आपको इनिशियल स्पीड बतानी है कितने पे बॉल को फेंकना चाहिए। वीडियो को यहाँ पे पॉज करें और सवाल खुद ट्राई करें। आइए सॉल्यूशन देखते हैं। हमको सिचुएशन कुछ ऐसी दी हुई है, तो सबसे पहले हम इनिशियल वेलोसिटी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और वर्टिकल कंपोनेंट लिख लेते हैं, उसके बाद हम कैलकुलेशन चालू कर सकते हैं। पर सबसे पहले हमको ये देखना है कि बॉल कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगी। हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस टोटल 14 फीट है प्लेयर का हुप से, पर हम देख सकते हैं कि बॉल को एक फीट आगे पकड़ के फेंका जा रहा है। इसका मतलब कि इफेक्टिव डिस्टेंस जो ट्रैवल करना है बॉल को हॉरिजॉन्टली वो 13 फीट होगा। सिमिलरली वर्टिकली देखें तो हुप 10 फीट ऊंचा है, पर प्लेयर बॉल को 7 फीट ऊंचाई से फेंक रही है। इसका मतलब कि वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट टोटल बॉल का 3 फीट का होना है। इस सिचुएशन के साथ जब हम कैलकुलेशंस करते हैं तो हम पाते हैं कि time taken by the ball to reach the basket होगा 13 feet upon v x. V x हमको पता है वी नॉट कॉस थीटा होगा अगर वी नॉट इनिशियल वेलोसिटी है जो हमको निकालनी है। थीटा की वैल्यू यहाँ पे 55 डिग्री है, उसको हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो टोटल टाइम भी मैं कह सकता हूँ कि 13 फीट बटा वी नॉट कॉस थीटा होगा, क्योंकि टोटल टाइम जिसमें हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कवर हो रहा है उसी में बॉल को वर्टिकल डिस्टेंस भी कवर करना है। अब हम निकालते हैं time t in terms of the vertical component of initial velocity.
हमको पता है कि वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट टोटल तीन फीट का होना है तो हम न्यूटन की सेकंड इक्वेशन का इस्तेमाल करते हैं S equal to U T plus half A T square तो थ्री फीट बराबर U Y T plus half into minus G into T square. Minus हमने यहाँ पे इसलिए लिया क्योंकि हमने अपवर्ड डायरेक्शन को जनरली पॉजिटिव मानते हैं तो एक्सेलरेशन टू ग्रेविटी जो कि डाउनवर्ड होता है वो नेगेटिव हो जाएगा। तो इसलिए आगे थ्री फीट बराबर U Y T minus half G T square. U Y को हम we not sine theta रख सकते हैं क्योंकि यू वाई है इनिशियल वेलोसिटी का वर्टिकल कंपोनेंट जो कि है we not sine theta. अब इस इक्वेशन में हम टी की वैल्यू को हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी के टर्म्स में रख सकते हैं। जब हम इसको रखते हैं तो हमारे पास सिंप्लीफाई करके आता है we not बराबर 169 feet square into G upon two cos square theta multiplied by 13 feet tan theta minus three feet. अब थीटा की वैल्यू हमको पता है वो है 55, तो हम इसको और सॉल्व करेंगे और हमारे पास we not की वैल्यू आती है 23 फीट पर सेकेंड। इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। आपने अगर कभी किसी पत्थर को रस्सी पे बांध के गोल गोल घुमाया हो तो आपने एक्सपीरियंस किया होगा कि आपके हाथ में जो रस्सी होती है उस पर खिंचने वाला फोर्स लगता है। पत्थर का घूमने का डायरेक्शन तो ऐसा रहता है, पर आपके हाथ की रस्सी टाइट हो जाती है और आपको अपने हाथ में खींचने वाला फोर्स एक्सपीरियंस होता है। जब भी कोई चीज़ सर्कुलर मोशन में मूव करती है तो हम देखते हैं कि उसकी वेलोसिटी हमेशा टेंजेंशियल डायरेक्शन में रहती है। मतलब कि जिस डायरेक्शन में मैं अगर उसके उस पाथ के पॉइंट पे टेंजेंट बनाऊं उस डायरेक्शन में वेलोसिटी रहती है, पर उस पर एक इंटरनल फोर्स लग रहा होता है जो कि सर्कुलर मोशन के सेंटर की तरफ लग रहा होता है, जो यहाँ पे ग्रीन कलर के एरो से दिखाया जा रहा है। इसको हम बोलते हैं एफ सी। जो रेडियस होता है सर्कुलर मोशन का उसको हम बोलते हैं आर, और जो एंगल मूव करते हैं सर्कुलर मोशन में कवर होता है उसको हम थीटा से मेजर करते हैं। Angular displacement theta is the angle through which the point revolves around a center. For example, यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट इस पॉइंट से इस पॉइंट तक आ रहा है, तो यहाँ पे डेल्टा थीटा को हम बोलेंगे एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है तो जिस तरीके से लीनियर डिस्प्लेसमेंट में वेलोसिटी और स्पीड डिफाइंड होती है, वैसे ही यहाँ पे एंगुलर स्पीड डिफाइंड होती है, which is the rate of change of angular displacement with respect to time. Omega होता है delta theta by delta T. जितने टाइम में ये ऑब्जेक्ट यहाँ से आया, मतलब कि जितने टाइम में ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट डेल्टा थीटा हुआ, उसको अगर मैं डिनोमिनेटर में लिख दूं तो ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी बन जाता है delta theta by delta T, जैसे कि लीनियर डिस्प्लेसमेंट में delta X by delta T होता था।
लीनियर वेलोसिटी मतलब कि किसी भी पॉइंट पे जब ऑब्जेक्ट होता है तो हमने अभी देखा था कि उसकी वेलोसिटी टेंजेंशियल डायरेक्शन में होती है। अब अगर हमको लीनियर वेलोसिटी मेजर करनी हो तो हमको सबसे पहले total distance travel by the object measure करना पड़ेगा, तो जो कि हम बोलेंगे डेल्टा एस के बराबर, मतलब कि इस सर्कुलर पाथ के सर्कमफ्रेंस के अलोंग जितना उसने पाथ ट्रैवल किया है। और ये सेम टाइम में कवर किया है डेल्टा टी टाइम में, जिसमें एंगुलर डिस्प्लेसमेंट डेल्टा थीटा हुआ है। अब डेल्टा एस को नापने के लिए हम जानते हैं हम उसको आर इंटू डेल्टा थीटा लिख सकते हैं, क्योंकि एंगल बराबर आर्क लेंथ अपॉन रेडियस होता है, तो आर्क लेंथ बराबर हो जाएगा रेडियस इंटू एंगल। इससे हमारे पास आता है delta S by delta T, मतलब कि total distance travelled upon total time taken बराबर R delta theta upon delta T. अब delta theta upon delta T को हमने अभी डिफाइन किया था एज एंगुलर वेलोसिटी, तो इससे हमारे पास आ गया v equal to R omega, मतलब कि linear velocity along the circular path is equal to radius into angular velocity. अब यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म आता है सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन का। इसका मतलब क्या है, जब भी कोई object along a circular path move कर रहा होता है और अगर वो एक कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है, पर हम जानते हैं कि क्योंकि उसका डायरेक्शन बार-बार बदल रहा है तो मतलब वेलोसिटी लगातार बदल रही है। अब अगर वेलोसिटी लगातार बदल रही है तो कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन भी हो रहा होगा। ये acceleration towards the centre of the circular motion होता है। इसको हम सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन बोलते हैं या फिर ए सी बोलते हैं। ए सी का मेजर होता है वी स्क्वायर अपॉन आर. अब हमने अभी अभी पढ़ा था कि v equal to omega R होता है, तो मतलब कि एक्सेलरेशन जो सेंट्रीपीटल डायरेक्शन में होता है टुवर्ड्स द रेडियल सेंटर वो आता है ओमेगा स्क्वायर आर और इसका डायरेक्शन होता है towards the centre of the circular path. Time period capital T, time taken by an object to make one revolution is called the time period. Frequency, number of revolutions made in one second, इसका यूनिट हर्ट्ज होता है विच इज पर सेकेंड, मतलब कि वन अपॉन सेकेंड, और इसको हम डिनोट करते हैं लेटर न्यू से। Nu equal to one upon T होता है। Distance moved in one revolution मतलब कि वन सर्कमफ्रेंस, अगर रेडियस are का सर्कल है हमको पता है कि उसकी सर्कमफ्रेंस टू पाई आर होती है, इसलिए distance moved in one revolution हो गया S equal to two pi capital R. अब हम जानते हैं कि linear velocity equal to two pi R upon capital T होगा, तो इससे हमारे पास आ गया Omega equal to two pi nu. और अगर हम ओमेगा की वैल्यू ओमेगा स्क्वायर आर में डाल दें, जो कि सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है, तो हमारे पास सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन आ गया four pi square nu square r. Concept test. An insect trapped in a circular groove of radius 12 centimeters moves along the groove steadily and completes 7 revolutions in 100 seconds. What is the angular speed, linear speed of the motion? Is the acceleration vector a constant vector and what is the magnitude? Video यहाँ पे पॉज करें और सवाल खुद ट्राई करें। आइए सॉल्यूशन देखते हैं। सबसे पहले फ्रीक्वेंसी निकालेंगे। हमको दिया हुआ है सेवन रेवोल्यूशंस पर सेकंड, मतलब कि फ्रीक्वेंसी हो गई seven by hundred hertz. Angular velocity हमको पता है टू पाई इंटू फ्रीक्वेंसी होता है, तो वो हमारे पास आ गया point four four radian per second. Centripetal acceleration की वैल्यू ओमेगा स्क्वायर आर होती है। ओमेगा हमने ऊपर निकाल लिया था, इससे हमारे पास आता है एसी की value 2.32 metre per second square. Acceleration has a constant magnitude but changing direction. आपको याद होगा हमने एनिमेशन में देखा था कि सर्कुलर मोशन में सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन हमेशा टुवर्ड्स द सेंटर पॉइंट करता है, मतलब कि उसका मैग्नीट्यूड तो सेम है यहाँ पे, जो कि 2.32 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, बट उसका डायरेक्शन लगातार चेंज हो रहा है। जैसे जैसे ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है एक्सेलरेशन का direction towards the centre move कर रहा है। तो मतलब कि भले ही इसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट हो, पर वो एक कांस्टेंट वेक्टर नहीं है, क्योंकि उसका डायरेक्शन लगातार चेंज हो रहा है।